यहाँ पर हमें टेन थर्ड थ्योरम में हमने देखा कि एस आर और एस टी दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं सी पी सी टी से। और नेक्स्ट में अगर प्रूफ देखें इसका तो जो एस आर tangent बना रहा था पी के थ्रू, पी सेंटर है आर पे, और एस टी tangent बन रहा था पी के थ्रू टी पे। तो एस आर और एस टी दोनों को अगर हम प्रूफ करें तो हमारे पास एस आर और एस टी tangent है जो पी पे बन रहे हैं, जो हमने लास्ट स्लाइड में देखा, ये रहा एस आर और ये रहा एस टी, दोनों tangent है और ये हमारे पास गिवन है। और एस आर तो दोनों परपेंडिकुलर हैं। पहला हमने यहाँ पे देखा कि एस आर जो है परपेंडिकुलर है पी आर के, सेकंड हमारे पास एस टी जो है वो परपेंडिकुलर है पी टी के, क्योंकि दोनों रेडियस का tangent के साथ परपेंडिकुलर यहाँ पे जो हाईलाइट है ये दोनों हमारे पास है, tangent एंड रेडियस दोनों परपेंडिकुलर हैं। नेक्स्ट हमारे पास है R P is equals to T P, मतलब यहाँ पर जो हम देख रहे हैं रेडियस है दोनों, R P is equals to T P, दोनों रेडियस हैं इसलिए दोनों इक्वल हैं। So at the end congruence R P और टी पी कॉन्ग्रुएंट भी हो जाएंगे। ऐसे ही पी एस रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी से P S is equals to P S हो जाएगा। और ऐसे ही ये ट्राइंगल पी आर एस और ट्राइंगल पी टी एस कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे दोनों ट्राइंगल पी आर एस, मतलब ये triangle number one and P R T triangle number two, दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। और फिर हम सी पी सी टी के थ्रू कॉन्ग्रुएंस पार्ट करें, यहाँ पे सी हाँ सी पी सी टी के थ्रू हम यहाँ पर एस आर और एस टी को दोनों को हम बोल सकते हैं कि दोनों कॉन्ग्रुएंट है। और ये इसका मतलब दोनों tangent की लेंथ एग्जैक्टली इक्वल होती है अगर वो पॉइंट बाहर है Circle के और दो पॉइंट पे एक Circle को टच करता है तो हम बोल सकते हैं दोनों tangent की लेंथ एग्जैक्टली सेम है। कुछ पॉइंट्स हैं जो याद रखने चाहिए, जैसे यहाँ पे Circle में हम देख रहे हैं कि जितने भी पॉइंट्स होते हैं एक प्लेन के ऊपर और वो इक्विडिस्टेंट होते हैं फ्रॉम अ गिवन पॉइंट, जिसे हम सेंटर बोलते हैं। सेंटर से Circle तक जाने वाले जितने भी डिस्टेंस होते हैं वो सारे इक्वल होते हैं। एंड Circle जो हम यहाँ देख रहे हैं विद सेंटर पी, और Circle का एक ही सेंटर यहाँ पे जो हम देख रहे हैं सेंटर में है, और distance from the centre to the point is called radius. Centre से Circle को टच करने वाली हर एक लेंथ को हम रेडियस बोलते हैं। दो Circle अगर कॉन्ग्रुएंट हैं तो उनके रेडियाई भी सेम होंगे, मतलब उनके रेडियस भी सेम होंगे अगर दोनों Circle कॉन्ग्रुएंट हैं।
जैसे हमने लास्ट स्लाइड में देखा था, दो अगर Circle हम यहाँ पे देखें कि कॉन्ग्रुएंट है तो उनके रेडियस सेम होंगे, और डिस्टेंस जो Circle के अक्रॉस हम देख रहे हैं सेंटर से पास होती है, जो किसी भी पॉइंट एक सर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट को सेंटर से पास करते हुए डिस्टेंस जो होती है उसको डायमीटर बोलते हैं। और डायमीटर जो होती है वो रेडियस का डबल होता है, so twice of radius is diameter. और टर्म जो रेडियस और डायमीटर है उनको हम यहाँ पे डायग्राम में भी देख सकते हैं। और अगर मेजर करेंगे तो वो एग्जैक्टली हाफ आएगा, radius is exactly half of the diameter. तो यहाँ से हम इजीली इसको देख सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कुछ और पॉइंट्स हैं, जैसे कॉर्ड। कॉर्ड एक ऐसी सेगमेंट होती है जैसे नीचे फिगर में भी हमें दिख रहा है, जो एंड पॉइंट्स को, जिनके जो एंड पॉइंट्स होते हैं वो Circle के ऊपर होते हैं। Chord is a segment whose end points are points on the circle. और P S and P R chords हैं, जैसे हमें दिख रहा है ये पी एस है और पी आर, दोनों कॉर्ड्स यहाँ पे हाईलाइट हैं। तो नेक्स्ट जो डायमीटर होता है वो भी एक कॉर्ड होता है, बट वो सेंटर से पास होता है इसलिए उसको डायमीटर बोलते हैं, जो कि एक लॉन्गेस्ट कॉर्ड होती है। और नेक्स्ट में हम देखें एक प्लेन के अंदर, एक प्लेन में अगर Circle के इंटीरियर में देखें तो जो भी पॉइंट अंदर आता है Circle के अंदर उस इंटीरियर में काउंट करेंगे, और जो पॉइंट बाहर आता है Circle से वो एक्सटीरियर में आता है। और रेडियस जो होती है वो एक सेगमेंट होती है जो सेंटर से end point of the circle को कनेक्ट करती है। हर वो डिस्टेंस जो सेंटर से Circle को टच करे, ज्वाइन कराए, उसको रेडियस बोलते हैं। जैसे इस सेगमेंट में हम देख रहे हैं क्यू पी, क्यू आर और क्यू एस तीनों रेडियस हैं। ये सेंटर है यहाँ पर क्यू, और इस सेंटर से क्यू एस भी रेडियस है, क्यू पी भी रेडियस है और क्यू आर भी रेडियस है, और तीनों जो रेडियस है Circle की वो कॉन्ग्रुएंट है। और नेक्स्ट जो हम ये फिगर में देख रहे हैं, ये, ये बड़े Circle का जो सेंटर है ए और ये दूसरे Circle का सेंटर बी है, उसको ज्वाइन कराया है। तो नेक्स्ट स्लाइड में अगर हम लास्ट स्लाइड में देखें तो यहाँ पे distance is equals to twice of radius हमने देख लिया था। और ये नेक्स्ट स्लाइड में हमने थोड़े से कॉर्ड, डायामीटर और interior exterior of the circle की बात की। तो ये कुछ चीज़ें थी जो Circle में हमें पता होना चाहिए। एंड उसके बाद थैंक यू।